Guys welcome back to our youtube channel jkjobsinfo with a new job video. ठीक है, तो यहाँ पे जो आज की जो ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी रहने वाली है, यहाँ पे education qualification, age, full process हम आपको बताएंगे, फिर लगेगी या नहीं लगेगी, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। इंडियन नेवी में निकली हुई ये वैकेंसी है। वैकेंसी की बात कर लें तो नियर बाय 1274 वैकेंसी है, ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है। ठीक है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को प्रेस करने के साथ ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलना, ताकि हमारे आने वाली कोई भी जॉब्स रिलेटेड वीडियो आप मिस ना कर सकें। तो चलिए गाइस देख लेते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, इंडियन नेवी में निकली हुई है वैकेंसी ट्रेडमैन मेट की। ठीक है, ट्रेडमैन मेट की वैकेंसी है। और यहाँ पे अगर देख ले हम तो पे स्केल की बात कर लेते हैं। सबसे पहले इनका पे स्केल क्या रहने वाला है। यहाँ पे पे स्केल इनका 18,000 से लेके 56,900 तक इनका पे स्केल रहने वाला है। ग्रुप सी नॉन गजेटेड में ये वैकेंसी आती है। टोटल वैकेंसी की बात कर ले, अगर ये पूरी वैकेंसी अगर आप देखोगे तो 1274 वैकेंसी है। ठीक है, जिसमें कैटेगरी डिवाइड है। यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन पे खुद देख पा रहे हो। ठीक है, कि यहाँ पे कौन-कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करने की बात कर लूँ तो ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे हम देख लें आगे नोटिफिकेशन में क्या बताया है। रिजर्वेशन है बिल्कुल, आ, बहुत सारे कैंडिडेट्स हमसे पूछते हैं कि सर रिजर्वेशन के बारे में बताया करो। तो यहाँ पे S C S T candidate जो भी हैं, ओ बी सी कैंडिडेट है, उनके लिए यहाँ पे काफ़ी अच्छी रिलैक्सेशन दी है। ठीक है, तो वीडियो में हम, हम आपको आगे पूरा बताएंगे। सबसे पहले हम आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो स्टूडेंट्स के लिए रहता है कि फ़ी कितनी रहने वाली है। यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ी की बात कर लें तो guys S C S T P W D ex serviceman और वुमेन जो है उनके लिए यहाँ पे कोई भी फ़ी नहीं रखी गई है। और जो जनरल कैंडिडेट्स आते हैं उनके लिए 205 यानी कि 205 रुपये फ़ी रखी गई है। ठीक है, आगे देख लेते हैं क्या इनने नोटिफिकेशन में मेंशन किया है। एग्जामिनेशन सिटी की बात कर ले तो जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे वहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे according to your preference and according to your choice. ठीक है, फॉर्म को अप्लाई करने की यहाँ पे अगर डेट की बात कर लें तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ट्वेंटी सेकेंड फरवरी से यहाँ पे फॉर्म लगने शुरू हो चुके हैं और उसके बाद 7 मार्च तक इसकी लास्ट डेट है। ठीक है गाइस, एक बार मैं फिर से आपको रिमाइंड कर दूँ, 7 मार्च तक आपकी लास्ट डेट है अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। एलिजिबिलिटी की बात कर लें तो दोस्तों यहाँ पे आगे हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है।
जहाँ पे भी बात की जाती है फॉर्म फिलिंग की तो वहाँ पे एलिजिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इशू हो जाता है। और यहाँ पे हम देख लेते हैं सबसे पहले एज, ठीक है, एज 18 से 25 साल रहने वाली है, ठीक है। और एज रिलैक्सेशन अगर आपको देखना है तो मैं आपको आगे बता सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बता दें तो यहाँ पे 10th पास होना चाहिए कैंडिडेट, और उसके साथ यहाँ पे आईटीआई किया हुआ होना चाहिए किसी भी ट्रेड में, ठीक है। यहाँ पे उनको काम क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे work in production maintenance ship की करनी होगी, ठीक है, सबमरीन की क्लीनिंग करनी होगी, ठीक है। उसके बाद कोई भी फाइल्स या पेपर वर्क करने के लिए दिया जाएगा, कैरी करने के लिए, photocopying, sending, receiving of fax, ये सब काम यहाँ पे उनको अगर उनकी सिलेक्शन हो जाती है तो देखने को मिल सकता है। तो गाइस अगर आपको ये पूरी नोटिफिकेशन अगर आप चाहते हो कि आपको मैं दे सकूं तो इसके लिए आपको हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना होगा। व्हाट्सएप ग्रुप में मैं ये पीडीएफ सेंड कर दूंगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है गाइस। अगर वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक करें और मिलते हैं एक नई वीडियो में। Till then bye bye, take care.